आप देख रहे हैं RK DANGI चैनल। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईटीआई एनसीवीटी एग्जाम कब होगी, इसका time table जारी कर दिया गया है। कब कौन सा एग्जाम होगा, कब क्या क्या एक्टिविटी होंगी, वो इस वीडियो में हम पूरी डिटेल में बताने वाले हैं, इसलिए वीडियो स्किप ना करें। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस एग्जाम में हमारे चैनल पर हम लगातार आपकी मदद करते रहेंगे, वीडियो अपलोड करते रहेंगे टाइम टाइम पर। तो दोस्तों, ये जो time table की जो डेट आप देख रहे हैं, जैसा मोबाइल स्क्रीन पर 5 जून को ये time table जारी हुआ है। और ये time table की मैं बात कर लूँ, अगर आप यहाँ पर पढ़ेंगे तो इसमें क्या लिखा हुआ है, C T S main examination. C T S जो आईटीआई का एग्ज़ाम होता है वो सी टी एस स्कीम के अंतर्गत ही आता है। मेन एग्ज़ाम का शेड्यूल जारी कर दिया गया है और ये एग्ज़ाम पहली बार, इस एग्ज़ाम को पूरी जो प्रोसेसिंग होगी वो होगी सिड SIDH सिद्ध पोर्टल पर, या जिसको हम पहले बोलते थे SID portal पर ही होना है। और कब क्या क्या एक्टिविटी परफॉर्म होना है वो भी मैं बता देता हूँ। देखिए क्या ये लिखा हुआ है उन्होंने, ये सारी की सारी एक्टिविटी कौन से पोर्टल पर होंगी। ये अगर हम बात करें एलिजिबिलिटी का जो क्राइटेरिया, देखिए regular and private, it is inform that all the examination process for all session from eligibility creation to result publication, मतलब कि स्टार्टिंग से लेकर एंड तक की सारी की सारी एक्टिविटी कहाँ होने वाली हैं आप देखिए। स्किल इंडिया डिजिटल हब, जिसको शॉर्ट में आप बोलते थे SID या स्किल इंडिया डिजिटल पोर्टल, उसको थोड़ा सा नाम बढ़ा दिया है skill India digital hub portal, जहां पर ट्रेनिंग वेरिफिकेशन हुआ था और आईटीआई ने लॉगिन करके बच्चों की जो वेरिफिकेशन की प्रोसेस थी वो आईटीआई एंड पर कंप्लीट की थी, वो सारी चीज़ें। अब हम आ जाते हैं पूरा एक्टिविटी पर, पूरा देखिएगा। फॉर्मेटिव असेसमेंट मार्क्स अपलोड कब से चालू होंगे वो देख लीजिए आप, 30 जून से ये 8 जुलाई तक करना रहेगा हमको फॉर्मेटिव असेसमेंट का काम कंप्लीट। देख लीजिए एक बार, 8 जुलाई तक क्या करना रहेगा आपको, सेशनल मार्क्स अपलोड करने रहेंगे और अटेंडेंस अपलोड करनी रहेगी। दो चीज़ें, सेशनल और अटेंडेंस अपलोड करने की जो तारीख है वो 30 जून से 8 जुलाई के बीच में ये आईटीआई द्वारा करनी है। इसके बाद आ जाती है practical examination fee status update update करना है। प्रैक्टिकल एग्जाम की जो फीस का स्टेटस ही अपडेट करना रहेगा, जैसा कि एस नो करते थे, क्योंकि प्रैक्टिकल की जो एग्जाम फीस है वो स्टेट गवर्नमेंट लेती है, तो वो हमको उसमें अलग टाइप से आपको अपडेट करना पड़ेगा, मतलब आपको एलिजिबिलिटी में एस या नो करना होगा किन किन बच्चों को आप बिठाना चाहते हैं। सीबीटी एग्जाम, सीबीटी एग्जाम की फीस dgt खुद कलेक्ट करता है, वही करवाता है एग्जाम, तो पूरी तरीके से आ, वो हम जो बात कर लें, वो जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम फ़ीस के लिए डेट दी है 30 जून से लेके 13 जुलाई। इसी तरीके से सीबीटी एग्ज़ाम फ़ीस को लेके भी 30 जून से 13 जुलाई, मतलब ये दोनों ही फीस के लिए जो है टाइम दिया है 30 जून से 13 जुलाई के बीच में। अब आ जाते हैं प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन एक्टिविटी शेड्यूल। अब प्रैक्टिकल एग्जाम को लेके कब क्या क्या होना है वो भी हम बात कर लेते हैं, पूरा आपको डिटेल में हम बताने वाले हैं। प्रैक्टिकल एग्जाम को लेकर ये पूरा इतना सेक्शन है। सबसे पहला पाँचवें नंबर पर अगर आप पांचवा पॉइंट देखेंगे तो तेरह जुलाई से सोलह जुलाई के बीच में सेंटर मैपिंग होगी, जो कि एक अपर लेवल पर होगी, जो कि स्टेट डायरेक्टरेट से ये सेंटर मैपिंग आएगी। मतलब कौन से आईटीआई का एग्जाम सेंटर कौन सा होगा, ये सेल्फ सेंटर ही होंगे मैक्सिमम जगह पर। अब फिर क्या होगा, practical examiner registration and district preference, ये कब होगा, तीस जून से स्टार्ट होगा, ऑनवर्ड होगा। जो एग्जामिनर आपके हैं उनको भी आपको sid portal पर एज ए एग्जामिनर रजिस्टर्ड करना है, ये ध्यान देना है। ये सारी चीज़ें कहाँ होनी है, sid portal पर। मतलब अब जो एम आई एस पोर्टल था वो हो गया ख़त्म, एम आई एस पोर्टल पर कुछ भी नहीं होना है, सारा का सारा काम आपको sid portal पर करना है। एग्जामिनर का रजिस्ट्रेशन हो गया, तीस जून से स्टार्ट हो जाएगा और ये चलते रहेगा। उसके बाद practical examiner mapping and approval, इसके बाद क्या होगा, सोलह जुलाई से तीस जुलाई के बीच में एग्जामिनर की मैपिंग होगी, नोडल आईटीआई से होगी, वो भी आप सातवां पॉइंट देख लें। फिर फिर प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन हॉल टिकट सत्रह जुलाई से पाँच अगस्त के बीच में ट्रेनी अपने प्रोफाइल से डाउनलोड, ट्रेनी और आईटीआई दोनों लेवल पर ये अवेलेबल हो जाएंगे। ट्रेनी चाहे तो खुद भी अपने जो sid portal है उस पर लॉगिन करके निकाल सकता है और आईटीआई के लेवल पर भी वो उपलब्ध हो जाएंगे। प्रैक्टिकल एग्जाम का जो time table है वो आप समझ लीजिए एक से लेके पाँच अगस्त के बीच में होगा, आप ये अच्छे से समझ लीजिए। एक अगस्त से पाँच अगस्त के बीच में ये एग्ज़ाम होगा। इसके बाद देखते हैं हम एग्ज़ाम के बाद फिर मार्क्स एंट्री है, वो भी आपने देख लेंगे, एक से सात अगस्त के बीच में है। और जैसे जी ये सब time table वैसे ही दिया हुआ है। फिर आपके प्रैक्टिकल मार्क्स की एंट्री को लेकर नोडल आईटीआई द्वारा अप्रूवल का टाइम दिया है। प्रैक्टिकल मार्क्स एंट्री बीस अगस्त तक स्टेट द्वारा अप्रूव कर दिया जाएगा, मतलब बीस अगस्त तक आपका प्रैक्टिकल का सारा का सारा काम कंप्लीट हो जाएगा अलग अलग लेवल पर। अब हम आ जाते हैं सीबीटी एग्जाम। सीबीटी एग्जाम मतलब दो एग्जाम होते हैं, प्रैक्टिकल एग्जाम जो कि ऑफलाइन होता है, इसके बाद CBT exam computer based exam होता है, तो वो एग्जाम होता है आपका कंप्यूटर पर ऑनलाइन एग्जाम। तो इसके लिए सेंटर मैपिंग होगी, वो भी state and state and examination agency द्वारा ये हो जाएगी। चौदह जुलाई से लेकर अट्ठाईस जुलाई के बीच में सेंटर मैपिंग हो जाएगी ऑनलाइन एग्जाम वाली। फिर सीबीटी एग्जाम के हॉल टिकट वही आप एक एक अगस्त से स्टार्ट हो जाएंगे, सत्ताईस अगस्त के बीच, सत्ताईस अगस्त तक ट्रेनी और आईटीआई दोनों ही डाउनलोड कर सकती हैं। सीबीटी एग्जाम कब होगा, सात अगस्त से स्टार्ट होंगे सत्ताईस अगस्त तक। ये आपका सात अगस्त से हम बात करें सत्ताईस अगस्त तक लगभग इक्कीस दिन में ये कंप्लीट करना है सीबीटी एग्जाम। और इस तरीके से पाँच सितंबर को dgt द्वारा रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो प्रैक्टिकल एग्जाम आपका एक से पाँच अगस्त तक हो जाएगा और आपका सीबीटी एग्जाम सात से सत्ताईस अगस्त के बीच में, सात से सत्ताईस अगस्त के बीच में अलग अलग ट्रेड का किसी भी डेट में हो सकता है। और रिजल्ट आपका ओवरऑल आ जाएगा आपका पाँच सितंबर को dgt द्वारा रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। ये आपको sid portal पर जो आपका मोबाइल नंबर और आपने जो पिन बनाया है वहाँ पर आपको अपनी एलिजिबिलिटी वगैरह चेक करते रहना है कि आप एग्जाम दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे। ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस वीडियो को दोस्तों शेयर कर दें, हर स्टूडेंट तक पहुंच सके, जिससे कि वो अपनी तैयारी में लग जाए। जैसा पिछला वीडियो हमने बताया था ऑनलाइन तैयारी कैसे करें, चैनल पर जाकर वो भी वीडियो आप देखें। बहुत बहुत धन्यवाद।